हे उड़ी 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 हे खाबोंगी पड़ी हे रांग रांग खेली हे सारी रातों गरी हलकी ए हलकी कर रात जो शब नम गिली अखिया वखिया कर गई कर तो हात बडब डब गिली पहली पहली बारेश की छीटे पहली बारेश भीगे भीगे नागिना नागिना नाजरे नागिना उलजी हुई थी कुल दी गई थी लटवो रात बर बरसी कभी मनाया कुप सदाया थी सब यार की मरजी हे उड़ी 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 हे खाबोंगी बुड़ी हे अंगरंग खेली हे हे साही रात हो दी छेड़ दू मैं कभी प्यार से तो तंग होती है छोड़ दू रूठ के तो भी तो जंग होती है छेड़ दूँ मैं कभी प्यार से तो तंग होती है कामखा चुमलू तो भी तो जंग होती है जिन्दगी आखों की आयत है जिन्दगी बलकों पे रखी है तेरी अमानत ये जिन्दगी आजिन्दगी हाँ जिन्दगी नागिना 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 ओ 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 नाजारे नागिना ओ ओ जी हुई थी कुल्बी गई थी लड़ो रात भर बरसी कब मनाया खुप सब्लाया थी सब यार की मरसी हे एलडात सबस् bipolar है हम रखेल आपना मेरानाम पुनित है और मैं खोच्व दे बैन्ड का गिटारिस्ट और singer and founder हूँ तो आज हम जो song करेंगे A.R. Rehman sir का बहुत ही superb song है साथिया movie से and इसको मैंने actually acoustic guitar के लिए arrange किया है E minor में original song G minor में है तो अगर आप original के साथ play along करना चाहें तो आपको 3rd fret पे केपो लगा के same जो मैं आपको सिखा रहा हूँ और same shifts बजाने पड़ेंगे तो मुझे थोड़े changes करने पड़े original progressions है क्योंकि original song में bass और keyboard पे complementing chords है जो guitar पे replicate करना काफी difficult है और more importantly sound भी सही नहीं करता है so मैंने इसको अपनी तरीके से अपना interpretation किया है तो I hope you guys like it मेरे बाकी lessons भी है you can check them out आपको link दे रहा हूं हीचे description में so please check them out and अगर आपको पसंद आए तो please do like, share and subscribe okay so let's get straight to the lesson now तो यह पहली riff जो है E minor chord के around based है 3rd fret of the 6th string पे middle finger से G note इसको bend करना है और vibrato भी देना है तो यह है simply E power chord तो आपको जिस्ट ऊपर की 3 strings बजानी है 6, 5 or 4 and बाकी की strings नहीं बजानी है तो बार से आप पकड़ोगे तो अपने आप से mute हो जाती नीचे की strings तो आपको alternate करना between this and same strings but open यानी lift off करना आपको finger तो आप जो नॉमल E minor पकड़ते हैं ऐसा ही है सिर्फ आड करना है D note यानी 3rd fret of the 2nd string अगली chord है G major तो यह आपको A string यानी 5th string का 2nd fret आप नॉमल यह ऐसा भी जाते होंगे तो यह आपको यह वाला note नहीं बजाना है यह अपको mute करना है पर उसके बाद A minor 7th यह नॉमल E minor जैसा होता है वैसा ही है सिर्फ आपके ring finger उठाना है और 3rd string को open play करना है और आखरी chord है B7 So normally अपन B7 में पूरी यह chord बजाते है लेकिन यहाँ पर अपने को सिफ strings 5, 4, 3 और 2 के ही notes की जरूरत है So आप play भी करेंगे तो भी problem नहीं है But required नहीं है So यह है 5th string 2nd fret और 3rd string 2nd fret आपकी middle और ring finger से फिर आपकी जो index finger है left hand की वो 1st fret of the 4th string पर आएगी फिर open B string, open 2nd string And आप चाहते हैं तो 2nd fret of the 1st string भी आड़ कर सकते हैं F sharp note So यह main progression है E minor, G, A minor 7 और B7 So यह almost पूले song में recurring बार बार आती रहती है So यह है इसके अलावा दो change ups है, एक है यह chord This is F sharp का inversion है This is basically D major chord और आपने F sharp bass note प्ले किया ऐसे Normally F sharp यहां होता है तो उसके बजाए आपने उसको ऊपर की string प्ले किया है तो इसको inversion बोलते है और आप यहां पर नीचे की 1st string नहीं प्ले करें So this is normal D major chord यह नीचे का 1st string प्ले करने की ज़रूत नहीं है और उपर आप F sharp का bass डाल दीजिए So this is D over F sharp और जो आखरी chord है जो चेंजब की तरह यूज करते हैं वो है C sharp minor 7 flat 5 Also called as C sharp half diminished तो नाम थोड़ा scary है लेकिन it's not at all a difficult chord So this is basically the 4th fret of the 5th and the 3rd string 5th or 3rd string की 4th fret उसके बाद 5th fret 4th string और फिर 5th fret 2nd string So यह हो गया आपका C sharp minor 7 flat 5 और अलसो called है C sharp half diminished एक और chord है इसमें वो है C major 7 So यह जो आप normal C बजाते हैं वैसे ही है सिर्फ open second string है और यहाँ पर note नहीं है So गाले में इतनी ही chords है तो पहली जो progression है वो है E-7 G A-7 और B-7 यह स्टार्ट होता है जहां पर A-Urdi-Urdi के बाद जो पाड़ाता है So So यह काफी easy है एक down strum करना को chord पे And आप 2nd और 3rd string पे जिस्ट एक upstroke arpeggio कर सकते हैं तो यह पुरे first four lines के लिए पहली पहली बारिश की चिदे यह पहली बारिश की चिदे तो यहां पर है पहली e-minur पहली पहली पर आपको दी-ओवर F sharp chord बजाना है जो मैंने आपको सिखाय था पिर जी A-minor So हिन सब हो सब से single-single strums यह है और फिर C Major So बारिश की पर C पर down Of down वारिश की चीटे वो यह है B7 फिर A minor फिर A minor B7 फिर उसके चीटे फिर उसके चीटे फिर उसके चीटे फिर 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 उसके बाद विजिए E minor D over F sharp G so down up down up muted D over F sharp G muted downstream तो यह है A minor D over F sharp and B7 so actually मैंने यह variation प्ले किया यहां पर तो आप B7 को और भी प्ले कर सकते हैं अब इन आपको यह easy नहीं लग रहा है तो otherwise जो मैंने किया है काफी simple है descending baseline है B note से चालू होती है यानी 2nd fret 5th string B middle finger से प्ले करना आपको left hand की B फिर open 5th string 3rd fret of the 6th string और 2nd fret of the 6th string 2nd fret 2 यह फिर से पना वही प्रोग्रेशन है E minor G A-7 और B7 फिर सकेंड टाइम आउंड यह सी शाप माइनर सवेन फ्लाट फाइव यार की और यार की सी मेजर सवें यह आप ऐसे भी प्ले कर सकते हो या ऐसे भी आप यार की मर्जी बी सवेन ठीक है तो तो यह back to the main riff फिर उसके बाद यह सेम है जो पका फॉस्स प्रोग्रेशन है वैसे यह सेम अगें फिर सी मेजर सेवें A-7 B-7 C-7 A-7, B-7 C-7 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 C-7